नमस्कार साथ्षियों और विद्यार्षियों आज प्रसंग वही है लक्ष्मण मुर्षित है हनुमाईन जी संजीवनी जेने गए भगवान राम उनकी प्रतिक्षा और विलाप कर रहे है कल वाले प्रसंग में भगवान राम ने कहा निजी जनेनी के एक कुमारा तात तासुत्म प्रान अधारा है तातियो विवादित चौपाई कुछ लोग मांते हैं तो आज प्रसंग के इस तर में मैं यही कहूँगा कि आप जागा गहराई में नहीं है यदि आप गहराई में जाना है तो हमारा एक वीडियो है राम कथा पर लगों 40 मिनट का उसमें इस चौपाई के माने व्याक्ठा की है जीवन में सुनने के लिए बड़े ब्लोग सुनाने के लिए या कभी और से हटकर सुनना हो तो सुनिए बाकि जितनी सब चौपाई में पंक्त दी गई है उतने का अर्थ लिए अपनी मा के अकेले वो बेटे हो जो तात अतास तुम प्रान अधारा तो उसके प्राणों के आधार हो सामाने से मैं एक दो अर्थ पता दूंगा आपको बस सिधा प्रिष्णा इतना ही तो अपने मा के अकेले बेटे हो और तुम्हारी मा के तो अपने प्राणों के आधार बहुं कि एक बेटा मामा के अंवरधेंग झाओ जिस जो देशन जी के ब्रत्व के बाद आया था कि उर्मिला के पास कि उर्मिला और सुमित्रा और मिला हुं थिट ने कि भद ऐस्ति जाफ्षमण की इसलिए मां का एक बेटा, एक अर्थ कुछ लोग और ले लेते हैं, वो कहते हैं निजी जननी के एक कुमारा, मैं अपनी मां का अकेला बेटा हूँ, कई लोग एसाथ मानते हैं, निजी जननी के एक कुमारा, मैं अपनी मां का अकेला बेटा हूँ, और तास उतात तुम प्रा मैं तुम्हारे मिना नहीं रह सकता। आपको भले अर्थ अच्छा लग जाए लेकिन ये अर्थ आगे चलकर काठ देता है पंक्ति को जोगली चौपाईए तब विवस हो जाएंगे तो आप सीधा आर्चे लिखिए तो अपनी मा के अपेले वो बेटे हो जिसके कराण तुम् और इतना ही नहीं आगे देखिया कहती है सौपे सिमोई अरे उसने मुझे सौपा था राम को सुवित्रा ने चलते समय कहा ये लक्षमन को ले लो सौपे सिमोई तुम ही तुमको सौपा था सौपाविक है जब कोई बड़ा कहीं जा रहा होता है तो छोटे रोग की जुम्म और बड़े को दि जाती है सौपे सिमोई तुमें ही आईसे भी नहीं सौपा सौपने का पही दीका था गए ही पकड़ करके क्या पकड़ा पानी मैंने बताया आत होता है जब मैं बनवास चलने लगा तो तुम्हारी माने मुझे तुम्हारा हात पकड़ा अ कि लोग आप इसकी देखभाय करना ये तुम्हारे जुन्में है अरे यही बात तो परसुराम जी से कही थी लक्ष्मर जी ने जब लक्ष्मर परसुराम का समवाद हो रहा था कभी आपने पढ़ा हो प्लाश 10 में या रामचरीत मानस में तो जब परसुराम जी लक्ष्मर को म मारने जाते हैं कि में मार डालूँगा काल कवन हो यही छनमाई तब राम लेकी निवेज़त गिया था अरे आप इसे मारिये नहीं क्यों मैया ने चलते समय कहा हे राम बचन मम सुन लेना लक्ष्मर को संग लिये जाते ऐसा ही मुझे सौप देना यदि नाथ इसे तुम मार करोगे ममसिर कलंक लग जाएगा मैया पूछेगी लखन कहां तब क्या कहकर बतलाएं बड़ा दुख भरा पंक्तियां लक्ष्मर के विशे में राम ने ऐसा कहा था कि मैया ने सौपा था आज राम कह रहे हैं उस माने जिस मा को तुम प्राणों सहित प्रिय हो उसने मुझे तुम्हें हाथ पकड़के सौपा था क्यों मुझे सौपा था सर भबी जी प्रतेग प्रकार से सुखद कि मैं उसको सुख देने वाला हूं आदमी सौपता भी उसी को है जिसको जानता है ये काम करनेगा जब मैं विद्याले में था प्राचार महोदाज बुला कर अध्गा कि युकाम सौपता है जिसको जानता है तो राम को अच्छा जानकर सब भी धी प्रतेग प्रकार से सुख देने वाले और परम हितैशी कि राम से बड़ा लक्षमन का कोई हितैशी नहीं हो सकता ये जानकर के तुम्हारी माने चलते समय मेरा हाथ पकड़कर लक्षमन का हाथ मेरे हाथ में दिया था कि आप से इसकी जुम्हारी तुम्हारी है अब जब मैं जाओंगा तब क्या होगा यते उतर पाह देनों उतर मैं उत्तर काह मने क्या दें दूंगा तेही तेही मने उस मां को जाई अरे मैं जा वापस जा करके उस मां को क्या उत्तर दूंगा जब मा दूंगा लक्षमण की मरत्र हो गई तो वो कहेगी मैंने तुम्हे जुम्मेदारी सौपी थी हे राम ये क्या हो गई क्या उत्तर दूंगा आओर उठकर किन क्यों नहीं क्यों अखें मुझे सिखावू सिखादो बतादो एक बार उठकर घुटादो कि मैं उस मा आसके इस मा जिम्हेड दूंगा , जिस मा ने मुझे तुम्हें सौंभा था पर देख लेते हैं तुम्हारी माने तुम्हारा हाथ पकड़के मुझे सौपाया था जुम्मेदारी दी थी यह माना था कि राम प्रत्य प्रकार से सुख देने वाले और प्रभीताशी सिद्ध होंगे अब मैं उस मा को जाकर क्या उत्तर दूंगा हे भाईया एक बार उठकर के यह समझा दो बता दो आगे देखते हैं बहु भी दी सोचत सोच विमोचन बहु भी दी सोचत एक नहीं बहु भी दी अनेक प्रकार से सोचत सोच विमोचन सोच रहे हैं राम अनेक प्रकार से तमाम बातें सोच रहे हैं कौन सोच रहा है सोच वि को हे समझेंगे तो मैँत का सोच रहा है सोच जो सारी सोचों को यहां सोचकांत शौक है जो नाणा प्रकार के दुख लोगों के क्या करदेते हैं VIMOCatched जो लोगों के नाणा प्रकार के दुख दूर कर convention यह जो सारे संसार का दुख दूर करने वाला है जो तुम जानू अन्तरयामी, पुर्वहुमोर ममूरक्स्वामी, दीन दयाल भिरसमभारी, हरुणाथ ममसंकट भारी, जो तमाँ संसरके संकट को दूर करते हैं, जो संकट मुक्क हैं, जो लोगों के दुखदूर्द करने वाले हैं, आज वही क्या कर रहा हैं, बहु भी जी अनेज़ प्रकार से सोच कर रहा है जो सवयम सुप करपना कीजिए युद। झो पीजा क Coffee को से संव्थ को धन देती है वह इन से आज याचना कर रही है और पैसे के लिए परिशान है। सथ Stream विद्या की द वी है कि इनके आगे नARON सथ को रही है तो हम जो को सनकर हशी आएगे आज तुरिशीडास कहते हैं कि नाना प्रकार। नेक प्रकार से सोच रहे हैं, वो सोच रहे हैं, जो सारे संसार के सोच का, सोच का, दुख का, कश्क का निवालन कर देते हैं, दुमिया जिनके आगे हाथ फैलाती है, जोने फैलाती है, अपने दुखों को दूर करने के लिए, आज वही राम नाना प्रकार से सोच विचार कर रहे हैं मैं समस्वाइश पर सोगया होगा बहु भी सोंचत सोच भी मोच है चाचियो एक बात और बता दें आपको यहां पर सोच अगर आप एक अनंकार होता यमक इदो आपको पढ़ाए एक शब्द पुनि-पुनि फिरे और पुनि-पुनि अर्थ नवीन एक शब्द दो चुक अब सुवीन तो यहां कैसे धरत यहांHHH पर यमक सिधा तो नहीं है मगर सभंग प्द यमक है सभंग हो जाए देखिया सोचत है और सोच तालग करें उससे सोचत दूनों में एक सोचकार्था विचार कर रहे हैं चिन्तन और डूसरे सोच नर्थ सोच आर्थ शोःकू यहां सभंग पद्र यमक हो जाएगा और वाट एक मिट देखा बता देते हैं आपको यही पर बाशा आपको पता है अवधी है मैंने पहले बता रखाया आपको छंद शौपाई है रस्करुण है ठीक है तो और अलंकारों में अनुप्रास तो मिलेगा ही मैंने कहा था आपको अब बहुबिदी अनेक प्रकार से बात नहीं पिला गया तो अनुप्रास और यमक यमक भी हो गया सभंग में यमक इतना होगा बहुबिदी सोचत अब सोच विमोचन आगे धांद म सिस्रमत माने शरमत हो रहा है किया सलील पानी जल गिल रहा है कहां से राजियू माने कमल बल माने समुह लोचन माने द्र राम के कमल स्पर के समान नेत्रों से लंगे राजीव इनने कमल होता है शाथ यहां राजीव लिखा आप उसे आप पर इरोक हो अगर वह राजीव लिखेंगे तो यह जी में एक मात्रा हो अगर राजीव कर देते तो एक मत्रह जाती, जब एक मत्रव बढ़ जाती तो चौफाई में महत्रा होने की सोना, किंत्वो हो कितनी जाती सप्त्रा? अब पढ़ने सकते थे श्रवत्षलिल राजिय उदल न, राजीय उदल लोचन, पढ़ने में ये अलक पटपट अलक जाती है एक मात्रा का यहर से उधर होने में वाब राजीव लिखेंगे पित राजीव माने कमल कमल की पंखुडियां के समान जिनका नेत्र है राम को नामी एक राजीव लोचन था राम का मा कहा करती थी स्रवत तसलियत आज राम की आखों से उन कमल किस से आशुनों से और है पानी से कि तुह है वास्तों में क्या आशु स्रवत सलियल राजीव दल लोचन उनके कमल सुरूपी नेत्रों से कमल के समान नेत्रों से आशु की जड़ी लगी हुई है राम रो है कोई दिक्रत नहीं उमा एक अखंडर भुराई नर्गत धगत कर क्रपाल दिखाई लीजिए फिर समस्ते आगे मैं लाग प्रयास करता हूं कि अधिक व्यक्षा न करूं आपको शब्दार्थ बताओं कि तो मन नहीं मानता कहते हैं उमा आप दिखें उमा कहते हैं पारवती को अब आप कहें पीचे पारवती कहां से आगे समुद्र किनारा समुद्र तर्ट पर लक्ष्मा बेहोस बंदर भालू किसे ना यहां पारवती ये उमा एक अखंड रगुराई नरगर की भगत क्रपाल दिखाई साथियो मेरे तमाम वीडियों में देख लिए कभी मपा मिले तो पस इतने बता दूँँगा आपको रामचरित मानस तुरसी वक्ता हैं चार सुनता हैं ठीक है न एक जिए भगवान शंकर सुना रहे हैं पारवती को पूरी कहानी अपने पूर जन्न की जब संकर जी की पत्नी सती वुआ करती थी और उनकी मुद्ध हुई थी वो पूरी कहानी सुना रहे हैं रामचरित मानस तुर्ण ने ऐसा कहा कि यह कहा तब भगवान कह तुमों को सुनाता हूं ये रांचरित मानस भी म्लों शंखृ शंकर पारवति हैं एक तो वख्ता ब़लब indeed too तो सिदास हैं और हम सबुआ पार्वती का नाम आया है शंकर जी खथा सुनाते हुए आगे बढ़ाते हुए कहते हैं हे उमा एक अखंड रहुराईी रहुराई माने राम जो है अखंड है अखंड का मतलव सब जगे व्याप्त हैं सरो व्यापी है वो सरो व्यापी प्रवु जिसका खंडन नहीं हो सकता, जिसके टुकड़े नहीं हो सकते, जिसके मृत्य नहीं होती, जो अजन्मा है, जो आज मद्य हीनाय, प्रारम वरंत से रहित है, परे है, सब जगे व्याप्त है, ऐसा रहुराई, लेकिन वो आज जो व्यापक सर्व व्यापी है, कणकण में विद अगर तो अपने भक्तों को प्रपालु बिखाई प्रपालु को क्रपा करने वाले भगवान राम ने अपने भक्तों की इच्छा पूरी करने के लिए भक्तों को ये बताने के लिए कि एक सामाने प्राणी किस तरह रोता है सामाने मनुस्य इस धरती पे किस प्रकार परेशान होता है इसलिए ये पूरी नर लीला की कोई दिकत एक दोहा ये चौपाई एक पंक्योर लेकर तब बैठ्ठा समाप्त करूंगा ज्यासा ध्यांदीजेगा प्रभु प्रलाप अगला सोर्था प्रभु प्रलाप सुनिकान विकल भे वानर निकर आए गया उहनमान जिमिकर ना महदीर रस प्रभु प्रलाप सुनिकान ध्यांदीजेग प्रभु प्रलाप सुनिकान भये वानर निकर आए गया हुँ हनुमान लीजिए प्रसंसा हो गई हनुमान जी मी करुना महवीर रस्त जी मी करुना महवीर रस्त साथियों तहां रखीए इसको गल्ति से आप दोवा न कहीं दीजिए यह दोवा नहीं है केवल आपके पुस्तक में एक एई है और इस छंद का नाम है सोरठा यहां दिए आपको दिक्कत हो हमने सोठा चंद पढ़ाया है हमारा वीजियो सोठा चंद पर है उसमें एक हजार से अधिव हमारे लोग है जिनों देखा है इसको अब तक और बहुत देख रहे हैं सोठा चंद दोहा पता है आपको तेरा और ग्यारा मात्राएं होती है सोठा दोहा का उल्टा होता है यहां पहले और तीसरे में तेरा तेरा फिर ग्यारा यहां उल्टा कर दिए पहले ग्यारा फिर तेरा फिर ग्यारा फिर तेरा और एक बात होता है देखें आप इसमें ग्यारा तेरा खो तो उसमें अंत में तुक होनी क्या है यह लए होनी क्या है शब्दों भिलां जैसे आपको साधरन सा दोखा दे देते यह आपको आपने याद है। गुरु गोविंद दो खड़े काके ना गुंपाएं। अब यहाँ क्या आगया। भलहाई गुरु आपने गोविंद दियो बताएं। अब देके बताएं आगया। दुहे में, यह दोवा ने देखे मिल ले राद। प्रभ्लाप सुनिकान, विकलुभए बानर निकर। यहां किमिकर आया. आय गयो हनमान जीमिकरुनामह वीररस। नहीं मिला। अगर इसको पलट दे हम तो यह दोह बनेगा। आपको यह कैसे दोह बनेगा। देख़ीजिए। विकरलभ है एबानर निकर प्रभु प्रलाप सुनिकान जी मिकरुना महवीर रस आए गयो हनुमान बन गया दो हना बस इसकी महत्रा है उल्टी हो जाती है आराम से जारा तेरा अब देखने हैं आप तेरा यहां तेरा मिलें हुआ गया एक दो एक तीन एक चार दो छे दो आट प्रभु प्रलाप सुनिकान जब भगवान इस तरह रोए बिलखने लगे क्या जवाब दूंगा जाकर भईया उठकर बता दो तो प्रभु प्रलाप प्रभु का प्रलाप आलाप विलाप दुख दर्ग सुन करके कैसे कानों से विकर भईया ब्याकुल हो गए तरफने लगे कौन वानर निकर अरे बंदरों का समूझ हो था भालों का समूझ हो था सब के सब कई पार ऐसा होता है किसी घर में शौरख खा होता है तो उसकी पत्नी रो रही होती ही कुछ बाते कहकर सारी की सारी महिलाएं खटे रोने लगत इतनी व्याकुलता बढ़ी इतनी व्याकुलता बढ़ी और उससे ही मध्ये आप देखें कितना सुंदर काम हुआ आए गयो हनुमान जी का प्रवेश हो जाता है आए गयो हनुमान कैसा लगा कितनी सुंदर बात कहते हैं वह स्वामी जी जैसे ऐसा लगा जैसे मानो करुणा में दुख में दर्ग में खसी नहीं आई ध्यान लखेगा करुणा में क्या हुआ करुणा में क्या हुआ करुणा में क्या हुआ करुणा में क्या हुआ करुणा पढ़ा होगा नहीं पढ़ा होगा तो आगे पढ़ेंगे चार्ली सेप्लिन ने एक ही काम किया भारत वर्ष में विशेष्टा है करुण रस और हास रस को एक साथ नहीं मिलाया जाता करुणा के साथ हास नहीं होता लेकिन चार्ली सेप्लिन ने करुणा के साथ हास मिला दिया सब रो रहे थे और इक्दम हसे नहीं अरे जिमी करुनामा वीर जोस आ गया फेफेफुर्रे सबने एकसाथ सुरू कर दिया होगा जोस को मंद क्या ब्रावन क्या कर पाएगा अब हमारे लक्षमल पुना जीवित हो गए हैं अब क्या क्या कर दो आए हैं अभी कुछ भी नहीं कोता है अभी कैसे कैसे ठीक हो जाएंगे मगर यही समझ लिया कि चलो हुआ सफलता की पहली मंजिल मिली हनुआ जी को सामने देखते ही अरे वो तो संकट मुचन है वो तो सारे दुखों को दूर करने वाले हैं हनुआ को दे संद है साथियों कि ये था एक उत्सा पूर कविता का प्रसंद इस प्रसंद को यहीं सवाप्त करता हूं आज खुश रहिए क्योंकि आज हन्मान जी का प्रवेश हो गया है राम का दुख दूर हुआ अब अगली वीडियो में देखिए कैसे लक्षमाजी ठीक होते हैं बहुत भन्निवाद बहुत बहुत भन्निवाद बहुत भन्निवाद